So hello guys, welcome back to our new video. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मिथ अबाउट indoor plants. इसलिए मेरे बगल में आपको ये इंडोर प्लांट देखने को मिल रहा होगा। क्या है indoor plants के रिगार्डिंग मिथ? देखिए, हम लोग architect हैं और हम लोग जनरली इंटीरियर के प्रोजेक्ट भी करते हैं और हम लोग architecture प्रोजेक्ट भी करते हैं। सो, क्या है, क्लाइंट्स कई बार ऐसे आते हैं जो हमसे सजेशन मांगते हैं क्योंकि they know कि हमें नॉलेज रहती है। लेकिन यहाँ पर मैंने एक कमी महसूस की और वो ये कि इस पर्टिकुलर पॉइंट के बारे में ना architect को भी कम नॉलेज है, क्लाइंट्स को तो है ही, architect को भी कम नॉलेज है, इसलिए जो मिस गाइडेंस है ना वो बहुत जल्दी से बूम करती जा रही है। So there is a first misguidance which is known as कि nasa ने 18 प्लांट जो है वो अप्रूव किए। टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब मैं जॉब कर रहा था और मेरे ऑफिस में जब ये मैंने फर्स्ट टाइम क्लाइंट के मुँह से सुना था, so I was little curious कि nasa का मतलब nasa ने अप्रूव किए 18 plants, that means कि nasa का कुछ लिंक है प्लांट से। मतलब nasa तो स्पेस के लिए वर्क करती है, उसका इंडोर प्लांट से क्या लेना देना, और अगर इस प्लांट से कुछ लेना देना है भी तो उसकी रिसर्च का हमसे क्या लेना देना। मतलब अगर वो कोई रिसर्च करेगी भी तो बेयर मिनिमम लॉजिक है कि वो, अ, स्पेस के लिए रिसर्च कर रही है, हमारे लिए थोड़ी कर रही है, तो उनकी चीज़ों को हम क्यों लेंगे। सो, इस पॉइंट पर मैंने रिसर्च करना स्टार्ट किया and what I found is कि yes, NASA did a research on this indoor plants, but there is a condition. क्या कंडीशन थी कि उनको अपने स्पेस शटल के लिए और स्पेस स्टेशन में जो उनके एस्ट्रोनॉट्स रहते हैं उनके लिए करना था। मतलब कि उनको स्पेस के लिए रिसर्च करनी थी, जहाँ पे उनको ये देखना था कि कुछ ऐसे plants रहें जो कि, अ, एब्जॉर्व कर सके प्लांट को, और और स्पेशली वीओसी, अ, इम्प्योरिटीज़ होती हैं उनको एब्जॉर्ब कर सके, तो उसके लिए उन्होंने रिसर्च की थी। वैसे तो उनके पास इम्प्योरिटीज़ के लिए एयर फिल्टर ये सारी चीज़ें रहती हैं क्योंकि वो टॉप नॉच क्वालिटीज़ के जो हैं वो यूज़ करते हैं अपने स्पेस शटल और इन सब चीज़ों के लिए। लेकिन the thing is कि उन्होंने जो रिसर्च की थी वो स्पेस के लिए की थी, लेकिन इस चीज़ को लोगों ने या, अ, मीडिया ने इतना बढ़ा दिया कि पीपल थिंक्स कि ये 18 प्लांट्स जो है ना वो हमारे घर में भी लगे रहना चाहिए क्योंकि nasa ने अप्रूव किया है उन 18 plants को। तो to be very honest, interesting fact और इंटरेस्टिंग पार्ट बताऊं मैं इंडोर प्लांट का, तो वो ये है कि मान लीजिए कि एग्जांपल लेते हैं कि आप अपने घर में स्मोक कर रहे हैं, ठीक है, आप अपने घर में स्मोक कर रहे हैं या आपकी मम्मी जो है, आपकी मदर जो है वो घर में खाना बना रही है और छौंक लगा रही है, तो उसमें धुआं उठता है। जब धुआं उठता है तो क्या आप उसके बगल में ये plants ले जाके रखोगे कि ये जो है जल्दी से अब्जॉर्ब कर लेगी पॉल्यूशन को? क्योंकि अल्टीमेटली it's a pollution, अगर वो घर के अंदर रुक जाएगा तो वो आपको एज ए, अ, डेंजरस गैस के अंदर कंक्लूड हो जाता है, ठीक है, तभी तो वो धुआं उठ रहा है ना। सो, इसका मतलब ये थोड़ी कि मैं plants को ले जाऊंगा। तो यहाँ पर बहुत लॉजिकल वाली बात है कि हम लोग वेंटिलेशन का यूज़ करते हैं। अब वेंटिलेशन दो तरीके की होती है, एक होती है मैकेनिकल पार्ट और एक होती है नेचुरल पार्ट। मैकेनिकल में आप लोग सबसे पहले अगर किचन के अंदर हो या कहीं पे भी स्पेस में हो, आप एग्जॉस्ट फैन ऑन करते हो, ठीक है, जो भी मैकेनिकल आपके एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट फैन है आप उसको ऑन करते हो, वो धुआं फौरन बाहर सक करके बाहर फेंक देता है। सेकेंडली, आप अपने घर का विंडो ओपन करते हो, विंडो से हवा आती है, वो दूसरे हवा से, आ, आर पार हो जाती है और वो सारे धुएं को ले जाके बाहर ले जाती है। इसलिए आप लोग देखते हो कि जो लोग स्मोकिंग करते हैं वो बैल्कनी में करते हैं या किसी ऐसे ओपन एरिया में, एरिया, एरी रूम में करते हैं। क्यों करते हैं, उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि ऑटोमेटिकली नेचुरल वेंटिलेशन होता है और उससे सारे पॉल्यूशंस निकल जाते हैं। तो इसका मतलब बहुत बेसिक सा था कि nasa ने जो रिसर्च किया ना, उनके पास एयर नहीं था, उन्होंने स्पेस में किया था। स्पेस में अगर वो विंडो खोलेंगे तो वहीं पर ही सब खत्म हो जाएंगे, ऑन द स्पॉट सब खत्म हो जाएंगे। तो वहाँ पर उन्होंने स्पेस के लिए किया था, उसका हमसे कुछ लेना देना नहीं था। क्योंकि ये जितना एक्टिवली इंडोर प्लांट वर्क करेगा ना, आप इसको पैसिव में काउंट कर सकते हो, एक्टिव में नहीं। आपको अगर धुआं उठ रहा है घर के अंदर, मान लीजिए घर में छौंक लग रहा है, किचन में खाना बन रहा है, या आप स्मोक कर रहे हैं, या कोई भी पॉल्यूशन है और आपको उसको निकालना है, तो आप क्या करते हो, आप विंडो को ओपन करते हो, ना कि plants ले जाके रखते हो। सो इसका बेयर मिनिमम जो आंसर है वो ये है कि indoor plants को आप रखते हो, लेकिन इस पर्पज से नहीं कि nasa ने अप्रूव किया है। आप या तो उनको एस्थेटिकली रखते हो या उनको इसलिए रखते हो क्योंकि वो लिविंग ऑर्गेनिज्म में है तो वो ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, इसलिए रखते हो। लेकिन उसमें भी एक और मिसकंसेप्शन जो क्रिएट हुआ और जो मैंने मेरे को सुनने में आया, और वो ये था, क्योंकि ये जो है ना वो आर्किटेक्ट्स भी जो है वो मिसगाइड कर जाते हैं कई बार, क्योंकि उनको भी इस चीज़ की नॉलेज कम होती है। और वो ये कि बेडरूम में ऐसे वाले कोई plants लगाना जो कि co2 नहीं रिलीज़ करते हो। अब co2 कैसे नहीं रिलीज़ करेंगे? बहुत बेसिक सी साइंस हमने बचपन में पढ़ी थी, जहाँ पे हमने फोटोसिंथेसिस, प्लांट के फोटोसिंथेसिस के बारे में पढ़ा था और प्लांट के रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ा था। दिन में जब उन पे सूरज पड़ता है तो वो फोटोसिंथेसिस करते हैं और रेस्पिरेटरी करते हैं, दोनों एक साथ होता है, तो एट दैट टाइम वो ऑक्सीजन को प्रोवाइड करते हैं। रात को सनलाइट नहीं रहती है, इसीलिए वो लोग फोटोसिंथेसिस नहीं करते प्लांट। सो इसका आंसर ये होता है कि वो सिर्फ रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑन कर रखा है उन्होंने, तो वहाँ पर वो लोग co2 छोड़ते हैं। अब co2 छोड़ते हैं तो लोग का कहने का मतलब ये है कि अगर मैं इन प्लांट को अपने घर में या अपने बेडरूम में रखूंगा तो ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी क्योंकि वो co2 छोड़ रहे हैं। तो बात तो बहुत सिंपल सी है कि अगर ये co2 छोड़ेगा, ये प्लांट अगर co2 छोड़ेगा तो रूम के अंदर, बेडरूम के अंदर जो है या किसी भी लिविंग स्पेस के अंदर जो है वो, अ, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा आ जाएगी और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी, तो वहाँ पे आपको घुटन फील होने लग जाएगी। लेकिन अगर मैं इसको अदर वर्ड्स में कन्वर्ट करूं, plants को हटा देते हैं, मैं ये बोलता हूं कि मैं मेरे पेरेंट्स के साथ एक रूम में सोता हूं और हम चार लोग एक बेडरूम में सोते हैं, ठीक है, हम चार लोग एक बेडरूम में सोते हैं और अपने पेरेंट्स के साथ मैं सोता हूँ। तो अब क्योंकि मैं वहाँ पर सो रहा हूँ तो मेरे साथ जो तीन लोग सो रहे हैं वो भी तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ कर रहे हैं और वो तो इस प्लांट से ज़्यादा रिलीज़ कर रहे हैं। मतलब आप जो हो वो आप तो इससे भी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हो, आप जो बॉडी से जो एक्सहेल करते हो वो कार्बन डाइऑक्साइड तो इससे हंड्रेड टाइम्स ज़्यादा होता है। इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप अपने घर में अपने पेरेंट्स को निकाल निकलने को बोल दोगे कि मेरे रूम से निकल जाइए प्लीज़, क्योंकि मेरे को अकेले सोने दीजिए। No, not at all. So इस लॉजिक से आप खुद ही समझ लीजिए कि इस तरीके से चीज़ें वर्कआउट नहीं करती हैं। बस क्योंकि लोगों को नॉलेज कम है plants को लेके, तो वो कुछ भी सुनते हैं ना तो वो फ़ौरन कनेक्ट कर जाते हैं कि अरे हाँ ऑक्सीजन कम हो जाएगा। ऐसा नहीं होता, वो तो हम भी चलते फिरते सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हम ही रिलीज़ कर रहे हैं।
यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो ये कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट ये फैक्ट है। बट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, इतने बेयर मिनिमम अमाउंट में ये लोग कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं ना कि जिसका आप पर इंपैक्ट भी नहीं पता चलेगा कभी। तो किसी भी चीज़ को समझने से और ग्रैप्स करने से पहले आप हमेशा खुद से क्वेश्चन पूछिए कि क्या लॉजिक है, क्योंकि जब मैंने इन बातों को सुना था ना, सबसे पहले मेरे माइंड ने मेरे से खुद से क्वेश्चन पूछा था। nasa वाली बात में मैंने खुद से क्वेश्चन पूछा कि nasa का प्लांट से और nasa के प्लांट की रिसर्च का हमसे क्या लेना देना है। दूसरा, कार्बन डाइऑक्साइड ये रिलीज़ कर रहा है तो उससे ज़्यादा तो हम ही रिलीज़ करते हैं। तो सिंपल सी चीज़ें हैं, indoor plants अगर आपको लगाना है आप बिल्कुल से लगाइए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, या बहुत अवेयरनेस की अगर मैं आप लोगों को बात बताऊँ तो आपके माइंड में ये क्वेश्चन ज़रूर आएगा और वो ये है, तो फिर ये indoor plants और ये आउटडोर plants, ये दो अलग अलग टर्मिनोलॉजी क्यों हैं? अगर प्लांट सारे कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ ही रहे हैं, सारे ऑक्सीजन दे ही रहे हैं और ले ही रहे हैं, सारे रेस्पिरेटरी सिस्टम फोटोसिंथेसिस हो ही रहा है, जब सब कुछ हो रहा है तो फिर इंडोर और आउटडोर plants का मतलब क्या है? फिर फिर क्यों दो टर्मिनोलॉजी बनी? फिर तो plants को plants बोलते, ट्रीज को ट्रीज बोलते। सो यहाँ पर मैं आप लोगों को सिंपल सा रीजन दूँ, कॉमन लोगों को समझाने के लिए लोगों ने एक आंसर निकाल दिया कि ये इंडोर प्लांट है, मतलब आप अपने घर में लगा सकते हो और ये आउटडोर प्लांट है। बट इसकी अगर टर्मिनोलॉजी की बात करोगे, एग्जैक्ट वर्ड की बात करोगे, थोड़ा डिटेल में जाऊं कि इनको बोला जाता है, indoor plants को बोला जाता है लो लाइट वाले plants, ठीक है, और आउटडोर प्लांट को बोला जाता है हाई लाइट वाले plants. मतलब कहने का मतलब ये होता है कि जो indoor plants होते हैं ना, अगर आप उनको बाथरूम में भी रखोगे ना, किसी डार्क स्पेस में भी रखोगे, तो वो सर्वाइव कर लेते हैं। वो कम लाइट लेके भी फोटोसिंथेसिस कर लेते हैं और वो सर्वाइव करते हैं। रेस्पिरेटरी तो उनका चालू ही रहता है, चाहे लाइट रहे चाहे नहीं रहे, ठीक है, दोनों ही केस में चालू रहेगा। लेकिन जो फोटोसिंथेसिस करने की जो प्रक्रिया होती है ना, जिसे हम प्रोसेस को बोलते हैं, वो कम लाइट में भी कर सकते हैं indoor plants. वही अगर हम बात करें आउटडोर plants की, तो आउटडोर प्लांट्स को प्रॉपर लाइट चाहिए होती है, प्रॉपर सनलाइट चाहिए होती है, तभी वो कर पाते हैं फोटोसिंथेसिस को। सो अगर आप आउटडोर plants को घर के अंदर ला के रखोगे तो उनको लाइट कम मिलेगी और वो मर जाएंगे। लेकिन indoor plants क्योंकि सर्वाइव कर सकते हैं, इसलिए इनको indoor plants जनरल टर्मिनोलॉजी में बोल दिया गया। अब इसमें थोड़े और डिटेल में बात कर लेते हैं, जहाँ पे बहुत सारे क्लाइंट्स हैं या लोग हैं जो पूछने की कोशिश करेंगे, और वो ये कि हम अपने घर से फिर पॉल्यूशन हटाए कैसे। तो यहाँ पे आपको दोनों चीज़ें करनी पड़ती है, आपको air purifier भी लगाना पड़ेगा और plants भी लगाने पड़ेंगे। Plants is the only thing in this planet जो कि एब्जॉर्ब करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को और वीओसीज को। वीओसी को एब्जॉर्ब करने के लिए वो 18 प्लांट है जो nasa ने बताए, ठीक है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने के लिए सिर्फ एक यही ही plants हैं जो एब्जॉर्ब करते हैं। बाकी जो आपके air purifier आप लगाते हो ना, वो एक्टिव air purifier होते हैं। वो क्या करते हैं, आपके एयर में से ना मॉलिक्यूल्स को निकाल देते हैं, एक प-, एक, एक पर्टिकुलर पीएम के होते हैं वो, उनको निकाल देते हैं। जो आपने सुना होगा कि पीएम वर्ड आपने लोगों ने सुना होगा, ठीक है, तो उस उतने को फिल्टर करके वो फिर आपको दे देते हैं, लेकिन वो एब्जॉर्ब नहीं करते, वो सिर्फ फिल्टर कर देते हैं और आपको एक छनी हुई हवा देते हैं। ये कह सकते हैं आप कि आप छनी हुई हवा देते हैं, लेकिन प्योर इम्प्योरिटीज़ को एब्जॉर्ब करना वो सिर्फ प्लांट कर सकता है।
सो द थिंग इज़ कि जब भी आपको अपने घर में कोई भी प्लान करना हो या कल को डिज़ाइन करना हो या किसी के लिए डिज़ाइन करना हो, आप हमेशा याद रखिए आपको plants भी लगाने पड़ेंगे, चाहे आप वीओसी वाले लगाइए और चाहे आप ये नॉर्मल plants लगाइए, लेकिन साथ ही साथ आपको air purifier भी लगाना पड़ेगा अगर आपको अपने घर से पॉल्यूशन हटाना है तो। सो आई होप सो कि आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिली होगी और एक मिथ जो है वो आपके माइंड से हटा होगा। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग नॉलेज लेने के लिए आप मेरी चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को पर्टिकुलरली लाइक करके कमेंट कर सकते हैं कि क्या आपको ये पहले से पता था या आप भी इसी मिथ में जी रहे थे कि हाँ nasa वाले प्लांट और co2 वाले प्लांट के बारे में ही आप अब तक जी रहे थे।